Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एजुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूं क्लास 12th का न्यू राइटिंग स्किल्स का टॉपिक, जो कि है formal and informal invitation along with their replies. तो आज बच्चों हम टॉपिक पढ़ेंगे इनविटेशन राइटिंग का, जिसमें हम Formal invitation कवर करेंगे, Informal invitation करेंगे और Formal and Informal के सेपरेटली replies कि रिप्लाई कैसे देना है वो भी आज हम कवर करेंगे। So let's begin with our topic. सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देती हूँ कि आज मैं क्या-क्या चीज़ें कवर करने वाली हूँ इस वीडियो में। तो सबसे पहले मैं कवर करने वाली हूँ मार्किंग स्कीम, कि ये जो टॉपिक है कितने मार्क्स का आएगा और मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होने वाला है। Second, what is an invitation letter, फिर मैं आपको पूरा इंट्रोड्यूस करूंगी कि invitation letter होता क्या है और कैसे इसको लिखा जाता है। फिर मैं बताऊंगी types of invitations, फिर मैं आपको बताने वाली हूँ कि इन्विटेशन के कितने टाइप्स होते हैं। Then features of formal invitation, क्योंकि दो टाइप्स के होते हैं, एक Formal invitation और एक Informal. तो Formal के पहले मैं आपको फीचर्स बताऊंगी, फिर features of Informal. तो पहले features of formal invitation, then features of informal invitation separately आपको मैं बताऊंगी। फिर format of formal invitation, फिर Formal invitation का फॉर्मेट क्या है, कैसे लिखा जाता है, वो पूरा फॉर्मेट बताऊंगी। And then format of informal invitation, तो दोनों के फीचर्स और दोनों के फॉर्मेट्स सेपरेटली आपको मैं एक्सप्लेन करूंगी। एंड then उसके बाद features of formal and informal reply, यानी कि Formal reply का सेपरेटली मैं आपको बताऊंगी कि Formal अगर आप रिप्लाई कर रहे हो तो उसमें what are the points you are supposed to keep in your mind, and अगर आप Informal वे में रिप्लाई कर रहे हो किसी के इन्विटेशन का तो उसके क्या फीचर्स हैं सेपरेटली बताऊंगी। एंड लास्ट में कुछ सॉल्ट एग्जाम्पल्स हैं जिसमें रिप्लाई के भी एग्जाम्पल्स हैं, Formal Informal के एग्जाम्पल्स हैं, ये सब मैं आपको बताऊंगी ताकि आपकी एक प्रॉपर प्रैक्टिस हो जाए कि कैसे एग्जाम में क्वेश्चन आएगा और कैसे आप उसको सॉल्व करेंगे। So let's begin. सबसे पहले मैं आपको बताने वाली हूँ मार्किंग स्कीम। तो ये जो क्वेश्चन है आपके एग्जाम में 3 मार्क्स का आएगा, ये आपका एक शॉर्ट राइटिंग टास्क होगा, 3 मार्क्स का है ये क्वेश्चन। एंड इसमें आपका मार्क्स जो है इस तरीके से डिवाइडेड है। अगर आपने फॉर्मेट सही लिखा है तो उसके आपको 1 मार्क मिल जाएंगे। अगर आपने कंटेंट, जो मेन कंटेंट है, यानी कि जिसमें जो मेन हमारी बॉडी है, जिसमें हम मेन बातें जो हमारी लिखते हैं, अगर वो सही लिखा है तो उसके आपको 1 मार्क मिल जाएंगे। अगर आपने एक्सप्रेशन सही लिखे तो उसके भी आपको 1 मार्क मिल जाएंगे। अब एक्सप्रेशन का मतलब ये नहीं होता कि मेरे फेशियल एक्सप्रेशंस, एक्सप्रेशन का मतलब है ग्रामेटिकल एक्यूरेसी, यानी कि आपने ग्रामर बिल्कुल सही लिखी है, ग्रामर में कोई मिस्टेक नहीं करी, एंड स्पेलिंग्स, यानी कि आपने कोई स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करी, क्योंकि इंग्लिश का पेपर है तो स्पेलिंग मिस्टेक्स के मार्क्स डिडक्ट होते हैं, यानी कि कट होते हैं। तो अगर ग्रामर सही लिखी और स्पेलिंग सही लिखे तो इसके पूरे 1 मार्क्स आपको यहाँ पे 1 मार्क मिल जाएंगे, which makes a total of 3 marks. Okay, अब आगे बढ़ते हैं।
What is an invitation letter? ये invitation letter होता क्या है? तो an invitation letter is a written और verbal request inviting someone to go somewhere और टू do something. तो invitation letter क्या होता है? या तो आप किसी को लिख के इनविटेशन कार्ड देते हो और उसको इनवाइट करते हो, यानी कि उसे आप न्योता देते हो, या तो वर्बल रिक्वेस्ट यानी कि मुंह से आप उसको इनवाइट कर देते हो या न्योता दे देते हो कि आपको इस इस टाइम पे इतने बजे हमारे घर पार्टी में आना है या यहाँ शादी है। तो इनविटेशन या तो आप प्रॉपर लिख के देते हो या तो आप मुंह से बोल देते हो। जो आप प्रॉपर लिख के देते हो वो प्रॉपर फॉर्मेट में होता है, उसे हम कहते हैं Formal invitation. और जो आप मुंह से बोल देते हो या जो आप लेटर फॉर्मेट में लिखते हो और पर्सनली इंडिविजुअली किसी को भेजते हो तो उसे हम कहते हैं Informal लेटर। ओके, तो बेसिकली इनविटेशन का मतलब ये होता है कि जब आप किसी को न्योता देते हो, जो आप वेडिंग कार्ड्स छपवाते हो, प्रिंट कराते हो और एक एक के घर देने जाते हो, शादी के जो कार्ड्स होते हैं, ये आपका एक Formal invitation का एग्जाम्पल है क्योंकि वो प्रॉपर फॉर्मेट में दिया हुआ है। ओके, और जो आप व्हाट्सएप पे लिख देते हो या व्हाट्सएप पे इनवाइट करते हो या मुंह से लोगों को इनवाइट कर देते हो, ये होता है आपका Informal invitation का example. Okay, When you ask people to attend a party, visit your beach house or witness your marriage, you invite them by giving an invitation. तो जब आप किसी को किसी पार्टी के लिए इनवाइट कर रहे हो या आपका कोई बीच हाउस है वहाँ आने के लिए इनवाइट कर रहे हो या विटनेस your marriage यानी कि आपकी शादी अटेंड करने के लिए या आपके बच्चे की शादी अटेंड करने के लिए इनवाइट कर रहे हो, तो आप उनको कैसे इनवाइट करते हो? बाय गिविंग देम इनविटेशन, जिसे हिंदी में कहते हैं न्योता देना। Okay, so this is an invitation letter. Types of invitations. अब दो टाइप्स के इनविटेशंस होते हैं। Invitations are of two types. पहला होता है Formal invitation और दूसरा होता है Informal invitation. जब भी Formal invitation का क्वेश्चन आएगा वो हमेशा कार्ड फॉर्म में होगा। जो भी कार्ड्स, जो भी मैरिज के लिए आप कार्ड बनाते हो वो एक एग्जाम्पल होता है Formal invitation का। तो जब भी आप Formal invitation लिखोगे वो इस तरीके से एक बॉक्स बना के लिखोगे आप, ये एक कार्ड होगा, यानी कि कार्ड जैसा आपको बनाना है, एक बॉक्स बनाना है, तो ये होगा आपका Formal invitation. ओके, ये Formal invitation का एग्जाम्पल होगा। और जब भी आप Informal invitation का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो it will be in the form of letters, यानी कि जब हम लेटर लिखते हैं ना जिसमें senders address, date, receivers address, subject, salutation, फिर आता है आपका कंटेंट एंड लास्ट में कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज, ये पूरा जो फॉर्मल लेटर का जो फॉर्मेट है वो लगता है इसमें। तो जब आपको Informal invitation लिखना है तो उसमें लगेगा आपका Formal letter format.
ओके, ये बात बिल्कुल आप दिमाग में लगा दीजिए कि जब Formal Invitation का क्वेश्चन आएगा तो वो इस तरीके से बॉक्स में आएगा। इसके अंदर क्या लिखना है वो मैं अभी आपको बताऊंगी, लेकिन जब आपका Informal Invitation का क्वेश्चन आएगा तो उसमें हमेशा फॉर्मल लेटर का फॉर्मेट लगेगा, बॉक्स नहीं बनेगा। आगे मैं आपको और क्वेश्चंस बताऊंगी, फॉर्मेट बताऊंगी, उसमें आपको और क्लैरिटी आ जाएगी। आगे बढ़ते हैं। अब ये जितने भी हैं ये सारे हैं features of formal invitation, यानी कि Formal Invitation लिखते वक्त आपको क्या पॉइंट्स अपने माइंड में रखने वो सारे पॉइंट्स आए। मैं वन मिनट के लिए साइड हो जाती हूँ सो that जिनको इसका स्क्रीनशॉट लेना है वो ले सकते हैं। ओके, तो Formal Invitation के, अ, जो फीचर्स होते हैं वो आज हम स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है 50 वर्ड्स, यानी कि Formal Invitation की जो वर्ड लिमिट है वो है 50 वर्ड्स। इसकी वर्ड लिमिट है 50 वर्ड्स, इससे ज़्यादा आप नहीं लिख सकते, इसमें ही आपको अपना कंटेंट कंप्लीट करना है। फिर आता है in third person, they, them, he, she etcetera. तो always write in third person. जब भी आप एक इन, एक Formal Invitation लिखेंगे तो आपको थर्ड पर्सन में लिखना है, यानी कि दे, देम, ही, शी, ये सारे वर्ड्स का यूसेज आपको करना है। यूज प्रेजेंट टेंस, कौन से टेंस में आप लिखेंगे? हमेशा प्रेजेंट टेंस में आप अपना Formal Invitation लिखेंगे। पोलाइट टोन, आपकी जो टोन होनी चाहिए वो पोलाइट होनी चाहिए वाइल राइटिंग योर इनविटेशन, क्योंकि आप किसी को इनवाइट कर रहे हो, किसी को रिक्वेस्ट कर रहे हो कि आप हमारे फंक्शन में आइए, अटेंड करिए, तो आप उसको लड़के और झगड़ के तो इनवाइट नहीं करोगे। आपकी टोन कैसी होनी चाहिए? पोलाइट होनी चाहिए, काफ़ी अच्छी टोन होनी चाहिए, and it should be in polite तो होनी चाहिए लेकिन फॉर्मल, uh, लैंग्वेज यूज होनी चाहिए। Okay, date written in letters, जो भी आप डेट लिखेंगे इसमें वो लेटर्स में होगी। लेटर्स से मतलब ये है, फॉर एग्जांपल अगर 23 मार्च 2021 है तो आप इस तरीके से लिखेंगे 23 मार्च 2021, तो ये तरीका होगा आपका डेट लिखने का। आपको नॉर्मल वैसे नहीं लिखना कि 23 मार्च लिख दी फिर नंबर्स में आपने 2021 लिख दिया, नहीं, ये सब नहीं। अगर आपको डेट लिखनी है तो प्रॉपर ऐसे लेटर्स में, यानी कि पूरे वर्ड्स में आएगी आपकी डेट।
उसके बाद नो एब्रीविएशंस, कोई भी एब्रीविएशंस आप यूज़ नहीं करेंगे, यानी कोई भी शॉर्ट फॉर्म्स आप यूज़ नहीं करेंगे। अगर मानो आपको इनवाइट करना है, आपको वर्ड लिखना है इनवाइट, तो आपको पूरा वर्ड इनवाइट ऐसे लिखना पड़ेगा। आप शॉर्ट में ऐसे I N dot नहीं लिख सकते, ये रॉन्ग हो जाएगा। आपको पूरे फुल फॉर्म्स लिखने पड़ेंगे क्योंकि ये एक Formal invitation है। उसके बाद should explain why event is being held, तो ऑब्वियसली आपको इसमें मेंशन करना पड़ेगा कि जिस इवेंट के लिए या जिस प्रोग्राम के लिए आप सामने वाले को इनवाइट कर रहे हो वो क्या इवेंट है, एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि क्यों इवेंट हो रहा है और वो इवेंट क्या है। वो स्कूल का एनुअल फंक्शन है या स्कूल का स्पोर्ट्स डे है या मैरिज फंक्शन है या एनिवर्सरी है, बर्थडे पार्टी है, जो भी आपको लिखना पड़ेगा ताकि लोगों को पता तो चले कि किस ओकेजन के लिए हम लोगों को इन्वाइट किया जा रहा है। नेक्स्ट होता है इन अ बॉक्स। ये मैंने आपको अभी भी बताया था कि जो Formal invitation होता है वो कार्ड फॉर्मेट में होता है, इसीलिए it will be always written in a box. तो ये सारे फीचर्स हैं आपके Formal invitation के, and these are the points which you are suppose to keep in your mind. आगे बढ़ते हैं। ओके, एक चीज और आपको अपने माइंड में रखनी है while writing a formal invitation, it should answer 5 W's। आपका इनविटेशन 5 W's को आंसर करना चाहिए। वो 5 W's हैं what, when, where, who, whom. यानी कि जो इनविटेशन है वो क्या है, व्हाट यानी what is the occasion, किस ओकेजन के बारे में आप उनको इनवाइट करो, ये लिखा होना जरूरी है। व्हेन यानी इनविटेशन जो आप लिख रहे हो उसमें जो फंक्शन है वो कब है, यानी प्रॉपर डेट और प्रॉपर टाइम आपको लिखनी पड़ेगी, और जो डेट होगी वो आपकी लेटर्स में आएगी जो मैंने अभी अभी आपको बताया। वेयर यानी कि जो ये फंक्शन है, ये जो इवेंट है, ये कहाँ होने वाला है, तो जो वेन्यू है वो भी आपको क्लियरली उसका एड्रेस जो है मेंशन करना पड़ेगा। उसके बाद आता है हु, यानी कि नेम द होस्ट, यानी कि होस्ट यानी वो इंसान जो इनवाइट कर रहा है, जो ये फंक्शन ऑर्गेनाइज कर रहा है, तो उस इंसान का नाम। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आ, अपनी बर्थडे पार्टी ऑर्गेनाइज कर रही हूँ तो मैं होस्ट हुई क्योंकि मैंने ही इनविटेशन लिखा, तो मेरा नाम भी आएगा। हुम यानी किसको मैं ये इनविटेशन दे रही हूँ उस पर्सन का भी नाम आएगा। Name of the person being invited, उस पर्सन का भी नाम आना जरूरी है। हमने देखा है कि जब हम शादी का कार्ड देते हैं तो कार्ड के ऊपर ऐसे स्लिप लगा देते हैं या पेन से उस इंसान का नाम भी लिखते हैं जिसे हमें कार्ड देना है कि mister and Mrs Sharma with family या mister is mister Mehta with family, जो भी, तो उनका हमको प्रॉपर नेम भी लिखना पड़ता है। तो ये 5 डब्ल्यूज जो है मेंशन होना ज़रूरी है आपके Formal invitation में। ओके, Next, features of informal invitation. अब हम पढ़ने वाले हैं features of informal invitation. अभी हमने पढ़े थे features of Formal invitation, अब हम Informal invitation के फीचर्स पढ़ेंगे। तो अब Informal invitation किसको लिखा जाता है? लिखा जाता है फ्रेंड्स को एंड रिलेटिव्स को। जब आप फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को एक, अ, Informal invitation दे देते हो या मुंह से बोल देते हो या व्हाट्सएप पे इनविटेशन कर देते हो या पर्सनली लेटर भेज देते हो कि भाई आना है आपको प्रोग्राम में, फंक्शन में, तो उसे हम कहते हैं Informal invitation. Formal invitation usually जो होता है वो आपके स्कूल वाले देते हैं ब-, पेरेंट्स को इनवाइट करने के लिए कि भाई स्पोर्ट्स इवेंट है या एनुअल फंक्शन है, कुछ भी हो सकता है, या फिर, अ, आ, कोई आपके ऑफिस की, अ, बिजनेस पार्टी हो रही है, यानी कि ऑफिशियल कोई पार्टी हो रही है तो आपके बॉस ने आपको इनवाइट किया है, तो ये सारे Formal invitations होते हैं। इसमें बिजनेस इनविटेशंस होते हैं या फिर मैरिज इनविटेशंस के लिए होते हैं। और ये जो होता है ये यूजुअली फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को वैसे इनवाइट कर देते हो, लेटर पर्सनली लिख के या व्हाट्सएप पे या मुंह से बोल देते हो, वर्बली बोल देते हो, तो इसीलिए ये आपका Informal invitation के अंदर आता है। Explain the details of the event. अब ऑब्वियसली ये Informal invitation भी इसीलिए दे रहे हो ना कि कोई इवेंट या कोई फंक्शन प्रोग्राम होने वाला है, तो उस, उस इस इनविटेशन में भी आपको डिटेल्स तो देनी ही पड़ेंगी कि भाई कब फंक्शन है, कितने बजे है, कहाँ है, इसमें भी तो आपको बताना ज़रूरी है। Okay, tone is relaxed and informal. यहाँ पे जो आपकी टोन है वो काफ़ी रिलैक्स्ड फॉर्म में रहती है और काफ़ी Informal टोन या लैंग्वेज आप यूज कर सकते हैं इस तरीके के इन्विटेशंस में। रिटर्न इन फर्स्ट या सेकंड पर्सन, ये वाला इनविटेशन आप या तो फर्स्ट पर्सन या सेकंड पर्सन में लिखते हैं, यानी कि आई, you, your, इस तरीके के वर्ड्स आप इसमें यूज कर सकते हैं। Okay, so this is all about informal invitation. आगे बढ़ते हैं, format of formal invitation. अब मैं आपको बताऊंगी कि ये जो Formal invitation है इसका फॉर्मेट कैसे होगा और किस तरीके से क्वेश्चन में आपको ये दिखाई देना चाहिए इसका आंसर। सो लेट्स बिगिन। सबसे पहले आता है आपका नेम ऑफ द होस्ट। क्या आएगा सबसे पहले? होस्ट का नाम, यानी उस इंसान का नाम जो लेट, जो इनविटेशन दे रहा है, जो किसी को इनवाइट कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल मैं इनवाइट कर रही हूँ अपनी बर्थडे पार्टी के लिए, तो नेम ऑफ द होस्ट में मेरा नाम आएगा। Okay, standard expression, standard expression यानी बीच में एक लाइन आती है। Example, I request the pleasure of your company, solicit your gracious presence, इस तरीके की जो लाइंस हैं ये आपकी लाइंस यहाँ पर आएंगी होस्ट के नाम के बाद। उसके बाद पर्पस ऑफ द इनविटेशन, यानी कि ये इनवाइट, इनविटेशन आप क्यों दे रहे हो, क्या रीजन है किसी को इनविटे-, इनवाइट करने का। तो पर्पस यानी कि जो रीजन है कि क्या फंक्शन है वो आपको लिखना पड़ेगा कि शादी है कि बर्थडे है कि एनिवर्सरी है, क्या है, जो भी है वो आपको लिखना पड़ेगा।
नेम ऑफ द ऑनरी, फिर ऑनरी का नाम आएगा, यानी कि अगर कोई चीफ गेस्ट या कोई गेस्ट ऑफ ऑनर आ रहा है आपके फंक्शन में, कोई नेता, मंत्री, कोई सेलिब्रिटी को आपने इनवाइट किया है, तो उनका भी नाम लिखा होना ज़रूरी है यहाँ पे। फॉर एग्जांपल अगर स्कूल का एनुअल फंक्शन हो रहा है तो और, और मान लीजिए सीएम को इनवाइट किया तो यहाँ पे सीएम हमारे चीफ गेस्ट हैं, तो उनका नाम भी यहाँ पे मेंशन होना ज़रूरी है। जस्ट उसके नीचे आता है day, date and time of the event, यानी किस दिन पे हो रहा है, किस तारीख पे हो रहा है और कितने बजे इवेंट स्टार्ट होगा या फंक्शन स्टार्ट होगा, वो भी आप मेंशन करेंगे clearly. Dates must be written in letters and do not use abbreviations. मैंने बार-बार आपको बताया कि इनविटेशन में जो डेट्स होती है वो लेटर्स में यानी कि वर्ड्स फॉर्म में आती है, जिस तरीके से मैंने अभी आपको पिछली स्लाइड में लिख कर बताया था। और आप इसमें कोई एब्रीविएशंस यानी कोई भी शॉर्ट फॉर्म्स नहीं यूज करेंगे। शॉर्ट फॉर्म्स कभी यूज नहीं होते क्योंकि ये एक Formal invitation है। फिर उसके नीचे आता है नेम ऑफ द प्लेस, यानी कि क्या लोकेशन है, क्या वेन्यू है जिस जगह पे ये इवेंट होने वाला है या ये फंक्शन होने वाला है, उसका कंप्लीट एड्रेस आप इसमें मेंशन करेंगे पूरा एक एक चीज, वरना लोग आएंगे कहाँ, उन्हें अगर एड्रेस ही नहीं पता होगा कि कहाँ पे ये फंक्शन होने वाला है। ओके, नेक्स्ट, फिर उसके बाद ये जो तीन पॉइंट्स है, पॉइंट नंबर सेवन, एट और नाइन, ये जो भी Formal invitation है बॉक्स में लिखा होता है। अब तक मैंने जो आपको पॉइंट समझाए वो इस तरीके से आप पॉइंट्स लिखेंगे। अब जो पॉइंट नंबर सेवन, एट और नाइन है, इसके जो कंटेंट्स है वो यहाँ लेफ्ट हैंड साइड पे आएंगे ऐसे। तो कुछ इस तरीके से आपका इनविटेशन दिखेगा। पॉइंट नंबर वन टू सेवन जो पॉइंट नंबर वन टू सिक्स जो हमने कवर किए वो इस तरीके से आएंगे। पॉइंट नंबर सेवन एट नाइन जो है वो इस तरीके से लिखे जाएंगे यहाँ लेफ्ट हैंड साइड कॉर्नर में। ओके, तो पॉइंट नंबर सेवन में यहाँ पे आएगा आपका R S V P. R S V P का मतलब होता है respond if it pleases you, यानी कि आप उनको बोल रहे हो कि रिस्पॉन्ड करो अगर आपको हमारा इनविटेशन अच्छा लग रहा है कि आप आओगे कि आप नहीं आओगे। So include an R S V P. This abbreviation comes from the French phrase répondez s'il vous plaît, यानी कि ये एक फ्रेंच वर्ड है। आर एस वी पी जो है एक फ्रेंच वर्ड है जिसका मतलब होता है रिस्पॉन्डेंस सिल्वूज प्लेट, और इंग्लिश में इस टर्म का मतलब होता है प्लीज रिस्पॉन्ड, यानी कि जो हमने आपको इनविटेशन भेजा है इसका रिस्पॉन्ड जरूर करिएगा कि आप इसको एक्सेप्ट कर रहे हैं कि आप इसको रिफ्यूज कर रहे हैं, यानी कि आप बता दीजिएगा, कंफर्म कर दीजिएगा कि आप आएंगे कि, कि आप नहीं आएंगे। ये क्यों लोग लिखते हैं, क्यों लोग इसमें बोलते हैं कि कंफर्मेशन दो, ताकि आपको नंबर ऑफ पीपल पता चल जाए कि कितने लोग आपके फंक्शन में आने वाले हैं और आप उस अकॉर्डिंग अरेंजमेंट्स करोगे, उस अकॉर्डिंग खाना रखवाओगे, उस अकॉर्डिंग आप एक वेन्यू डिसाइड करोगे जहाँ उतने लोगों की कैपेसिटी हो। जो भी आपके अरेंजमेंट्स हैं आप इस बेसिस पे कर सकते हो। इसलिए आप लोगों से बोल देते हो कि प्लीज़ रिस्पॉन्ड, रिस्पॉन्ड करके बता देना कि you will come और you will not come, so please respond. उसके नीचे आते हैं contact details of the host. अब अगर मैंने अपनी बर्थडे पार्टी के लिए इनवाइट किया है तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट डिटेल्स दूंगी, अपना फ़ोन नंबर ज़रूर दूंगी कि कोई दिक्कत है या एड्रेस नहीं समझ आ रहा है या जो भी प्रॉब्लम है आप इस नंबर पे कॉल करके हमसे बात भी कर सकते हैं। एंड नेक्स्ट में आता है एनी अदर रेलेवेंट डिटेल्स। इसके अलावा अलावा भी कोई अगर रेलेवेंट डिटेल्स, कोई इंपॉर्टेंट डिटेल आपको लगता है कि देना ज़रूरी है तो वो भी आप दे सकते हो। यूजुअली यहाँ पे जब शादी होती है और लोग इनविटेशन कार्ड देते हैं तो यहाँ पे डिटेल्स के में लोग अपने फर्म का या अपना बिजनेस का भी एड्रेस लिख देते हैं या दो तीन मोबाइल नंबर्स और दे देते हैं, तो ये सारी चीज़ें भी लोग लिख देते हैं। तो इस तरीके से आपका Formal invitation कुछ दिखाई देता है। मैं साइड हो जाती हूँ ताकि जिनको स्क्रीनशॉट्स लेना है वो ले सकते हैं। ओके, सो इस तरीके से आपका Formal invitation दिखेगा। आपको प्रॉपर बॉक्स में लिखना है। सबसे ऊपर आपका नेम ऑफ द होस्ट आता है, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि जो इनवाइट कर रहा है। फिर स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन एक्सप्रेशन आएगा, that means we we solicit your gracious presence, ये सारी चीज़ें। फिर पर्पस ऑफ द इनविटेशन आप लिखोगे कि आप क्यों इनवाइट कर रहे हो, क्या ओकेजन है। नेम ऑफ द ऑनरी यानी चीफ गेस्ट का नाम आएगा। फिर day, date, time of the event, पूरी डिटेल्स दोगे। And name of the place यानी कि जो वेन्यू है आपके इवेंट का, वो वेन्यू भी लिखोगे आप कंप्लीट एड्रेस के साथ। फिर उसके बाद मैंने आपको बताया था कि एक लाइन यहाँ पे आप छोड़ेंगे एंड तीन जो पॉइंट्स हैं आपके लास्ट के वो एकदम उधर इस आप, आप लोगों के लेफ्ट हैंड कॉर्नर में लिखेंगे, यानी इस तरफ, मेरे राइट में, आपके लेफ्ट में। ओके, तो आर एस वी पी यानी respond if it pleases you, आपको लिखना पड़ेगा आर एस वी पी कि आप आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। फिर नेक्स्ट आपका टेलीफोन और मोबाइल नंबर या जो भी आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं, एंड लास्ट में एड्रेस ऑफ द होस्ट, यानी कि कोई और रेलेवेंट डिटेल्स में आप एड्रेस भी लिख सकते हो अपना, या अपने बिजनेस का एड्रेस लिख सकते हो, जो भी आपको इंपॉर्टेंट डिटेल्स और लगता है कि ज़रूरी है वो आप दे सकते हो। होस्ट की यानी कि वो इंसान जो कि इन्वाइट कर रहा है। Okay, so all these things will be mentioned in your invitation, formal invitation. इस तरीके से देखिएगा बॉक्स में, box is very important, box में ही लिखना है। फाइन, आगे बढ़ते हैं। Format of informal invitation. अब Informal invitation के फॉर्मेट पे आते हैं। Informal invitation मैंने आपको पहले ही बताया था कि हमेशा आपका Formal लेटर का फॉर्मेट होगा, Formal लेटर्स फॉर्मेट पे होगा। तो जो Informal invitation है वो आप अगर किसी को देते हो तो वो फॉर्मल लेटर के फॉर्मेट के हिसाब से दोगे। यानी सबसे पहले आता है सेंडर्स एड्रेस, क्योंकि मैं इनवाइट कर रही हूँ तो मेरा एड्रेस आएगा। फिर उसके बाद डेट आएगी एक्सपैंडेड फॉर्म में। अब एक्सपैंडेड फॉर्म का मतलब क्या होता है, जब हमने Formal invitation लिखा था तो उसमें हमने पूरी लेटर्स में, पूरे वर्ड्स में पूरी डेट लिखी थी। लेकिन अगर आप Informal invitation दे रहे हो और ये लेटर का फॉर्मेट यूज कर रहे हो तो यहाँ पर डेट ऐसे आएगी, फॉर एग्जाम्पल 23 मार्च 2021 है तो ऐसे आएगी 23 मार्च कॉमा 2021 या मार्च 23 कॉमा 2021। दोनों ही तरीके सही हैं डेट लिखने के। तो इस तरीके से डेट लिखी जाएगी एक Informal invitation के फॉर्मेट में। ओके, फिर आता है रिसीवर्स एड्रेस, यानी जिस इंसान को आप इनवाइट कर रहे हो उस इंसान का एड्रेस आएगा और यहाँ पे एक एक लाइन छूटेगी। सेंडर्स एड्रेस के बाद एक लाइन छूटेगी, डेट के बाद लाइन छूटेगी, फिर रिसीवर्स एड्रेस लिख दिया यानी उस पर्सन का नाम और एड्रेस जिनको आप इनवाइट कर रहे हो। फिर एक लाइन छूटेगी एंड फिर आएगा सब्जेक्ट। जो भी एक लाइन में आप सब्जेक्ट लिखेंगे उसको आप अंडरलाइन भी करेंगे। तो सब्जेक्ट यानी वो लाइन होती है for invitation of my birthday party या for the invitation of my son's marriage occasion, कुछ भी आप लिख सकते हो जो भी आपका सब्जेक्ट है। फिर अगेन एक लाइन छूटेगी एंड आप लिख सकते हो डियर करके, डियर रेशमा या डियर राहुल या डियर मदर, डियर फादर, कुछ भी। तो यहाँ सैल्यूटेशन में आप डियर करके लिख सकते हो क्योंकि ये एक Informal invitation है, लैंग्वेज में आप डियर यूज कर सकते हो सैल्यूटेशन में। फिर एक लाइन छूटेगी और फिर आएगा आपका बॉडी ऑफ द लेटर, यानी कि ये है आपका मेन कंटेंट। यहाँ पे आप लिखोगे कि क्यों आप इनवाइट कर रहे हो, क्या फंक्शन है, क्या डेट, टाइम, वेन्यू, सब कुछ आप इसमें मेंशन करोगे। और फिर एक लाइन आपकी छूटेगी एंड आप लास्ट में लिखोगे कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज, यानी thanking you, yours faithfully and आपका नाम, आपका एड्रेस। और अगर आपका कोई डेजिग्नेशन है, यानी कि अगर आप कोई पोस्ट होल्ड करते हो, मान लीजिए अगर स्कूल का, मान लीजिए अगर आप, आप कहीं के पुलिस इंस्पेक्टर हैं या आप किसी के स्कूल के टीचर हैं किसी पर्टिकुलर स्कूल के, तो वो अपना डेजिग्नेशन भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज के नीचे। सो, इस तरीके से पूरा आपका एक इनविटेशन, एक Formal informal invitation होगा जिसमें फॉर्मल लेटर का फॉर्मेट लगेगा। ओके, आ जाते हैं अब हम न्यू टॉपिक पे, विच इज रिप्लाई। अब तक हमने आपको बताया कि फॉर्मल वे से लोगों को इनवाइट कैसे करते हैं, यानी Formal invitation, उसका आपको फॉर्मेट भी बताया गया। फिर आपको बताया कि Informal तरीके से लोगों को कैसे इनवाइट करते हैं, लोगों को कैसे न्योता देते हैं, उसके भी फीचर्स एंड फॉर्मेट आपको बताए।
अब मान लीजिए आपके पास किसी का इन्विटेशन आ गया, अब आपको उस इन्विटेशन का रिप्लाई करना है, यानी कि जवाब देना है कि आपने एक्सेप्ट किया कि आपने डिक्लाइन किया, यानी कि आप आएंगे कि नहीं आएंगे, आपको लिखना पड़ेगा। अगर आप नहीं आ रहे हो तो वो भी लिखना रहता है कि क्यों नहीं आ रहे, क्यों आपने रिफ्यूज़ किया आने के लिए। You are suppose to mention the reason for your refusal कि क्यों नहीं आ पाओगे आप फंक्शन में। तो आप रिप्लाई देंगे सामने वाले को, तो रिप्लाई कैसे देना है Formal एंड Informal तरीके से सेपरेटली, वो अब हम देखते हैं। तो सबसे पहले फीचर्स ऑफ रिप्लाई देखते हैं कि रिप्लाई के फीचर्स क्या होते हैं, कि क्या-क्या उसमें मेंशन करना रहता है। तो सबसे पहले informal tone, informal in informal replies. तो अगर आप एक Informal रिप्लाई लिख रहे हो तो आपकी टोन कैसी होगी, informal tone. Can express personal feelings, इसमें आप अपनी पर्सनल फीलिंग्स एक्सप्रेस कर सकते हो कि अरे मेरे हाथ में दर्द था इसलिए मैं नहीं आई, या मेरे सर में दर्द है इसलिए मैं अटेंड नहीं कर पाई, जो भी है, तो आप इसमें अपनी पर्सनल फीलिंग्स एक्सप्रेस कर सकते हो। तो टोन आपकी Informal रहेगी Informal इनविटेशन में और Formal रहेगी Formal इनविटेशन में। जब आपका Informal रिप्लाई है तो उसमें आप पर्सनल फीलिंग्स भी एक्सप्रेस कर सकते हैं। फिर आता है formal tone in formal reply. वही चीज़ जो भी मैंने बताई कि अगर आप Formal रिप्लाई लिख रहे हो तो उसमें आपकी टोन रहेगी Formal टोन। कुछ भी फालतू बातें इसमें आपको नहीं लिखनी क्योंकि एक Formal रिप्लाई है। नो अननेसेसरी डिटेल्स, कोई भी फालतू की डिटेल्स नहीं लिखनी है, ऑन टू द पॉइंट होना चाहिए जितना ज़रूरी हो। 50 वर्ड्स में लिखते हैं इसको भी, और रिप्लाईज यूजुअली बहुत छोटे होते हैं, 3 से 4 लाइन के, दैट्स इट, उससे बड़ा आपको नहीं लिखना है। चाहे आप Formal रिप्लाई लिखो या Informal, हमेशा शॉर्ट रहेगा। Brief and to the point, वही चीज़ जो मैंने अभी आपको बताई कि काफ़ी ब्रीफ में लिखना है यानी शॉर्ट में लिखना है, एंड टू द पॉइंट यानी कि एकदम पॉइंट की जो बात, बात है बस उतना ही लिखना है, इधर उधर की फालतू बातें अननेसेसरी डिटेल्स आपको नहीं देना। Be polite even while declining the invitation. अगर आपने इन्विटेशन सामने वाले का एक्सेप्ट किया है तो आप लिखेंगे thank you for inviting, I am really glad and overwhelmed that I, मैं, आपने मुझे इनवाइट किया, जो भी है। लेकिन अगर आप डिक्लाइन कर रहे हैं, अगर आप उनका इन्विटेशन एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं क्योंकि आप किसी वजह से शायद नहीं जा पाओगे उन, उन तारीखों में उनके फंक्शन पे, अगर आप डिक्लाइन भी कर रहे हो अपने इन्विटेशन को, तो जो आप रिप्लाई करोगे उनको वो काफ़ी पोलाइट होना चाहिए, यानी कि गंदी तरीके से नहीं लिखोगे कि no I will not come, I don't like the function, कुछ भी इस तरीके से आपको नहीं लिखना है। आपको ऑलवेज पोलाइट एंड कर्टियस रहना है while even declining the invitation. So these are the features of your reply. आगे बढ़ते हैं, the features of a formal reply. अब मैं आपको अलग से बताऊंगी, सेपरेटली बताऊंगी कि Formal रिप्लाई में क्या पॉइंट्स आपको, uh, you are suppose to keep in your mind, और जब आप Informal वे में रिप्लाई किसी को देते हो उनके इन्विटेशन का या उनके आए हुए न्योते का, तो उसमें what are the points which you are suppose to keep in your mind. तो सबसे पहले features of Formal रिप्लाई देखते हैं।
The main characteristics of a formal reply are as follows. सबसे पहले एक्नॉलेज द इनविटेशन. एक्नॉलेज का मतलब क्या होता है? When you are thanking the person कि थैंक्स फॉर इनवाइटिंग मी, कि अगर आप सामने वाले का आपके पास सबसे पहले इनविटेशन अगर आया है, डजेंट मैटर आप उसको एक्सेप्ट कर रहे हो या आप उसको रिफ्यूज कर रहे हो कि हम नहीं आ पाएंगे, जो भी रीजन है, सबसे पहले तो सामने वाले ने आपको अगर इनविटेशन भेजा है तो आप उस इनविटेशन को एक्नॉलेज करेंगे, यानी कि आप उसको रिप्लाई में थैंक यू जरूर लिखेंगे कि thanks for inviting me. Okay, express thanks in the third person. और जब भी आप थैंक यू एक्सप्रेस करेंगे आप थर्ड पर्सन में एक्सप्रेस करेंगे, यानी कि यू, यानी कि दे, देम, इन तरीके के सारे वर्ड्स जो है आप यूज करेंगे। मेंशन एक्सेप्टेंस और रिग्रेट। जब आप रिप्लाई लिखेंगे तो इस तरीके से होता है आपका रिप्लाई एक बॉक्स में। ओके, अगर आप एक्सेप्ट कर रहे हैं यानी कि आप फंक्शन अटेंड करेंगे तो आप ऊपर ही हेडिंग में लिख देंगे एक्सेप्टेंस। ओके, इस तरीके से स्टार्टिंग में ही लिख देंगे तो उनको समझ में आ जाएगा आपका रिप्लाई आते ही कि आपने एक्सेप्ट किया है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, आपको रिग्रेट है, आपको बहुत खेद है, आपको बहुत मुझ-, मतलब प्रॉब्लम हो गई है और आपको जा नहीं पा रहे हैं इनविटेशन को, आप मतलब उनका एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, आप उनका फंक्शन अटेंड नहीं कर पाएंगे, तो आप इस एक्सेप्टेंस की जगह क्या लिख देंगे, रिग्रेट। तो जो भी है, चाहे आपने एक्सेप्ट किया है या आपने रिग्रेट किया यानी कि रिफ्यूज किया है, आप स्टार्टिंग में ही लिख देंगे रिप्लाई में, क्योंकि ये भी बॉक्स में आएगा। Specify the reason for the refusal. अगर आपने रिफ्यूज किया है, मना कर रहे हो कि आप नहीं आ पाए हो, तो उसका आपको रीजन देना पड़ेगा कि आप क्यों नहीं आ पा रहे। बी ब्रीफ एंड स्पेसिफिक, क्योंकि रिप्लाई हमेशा बहुत शॉर्ट होता है तो आपको ब्रीफ रहना है, यानी कि एकदम सब कुछ शॉर्ट में लिखना है, स्पेसिफिक यानी ऑन टू द पॉइंट लिखना है। बी फॉर्मल इन टोन, क्योंकि फॉर्मल रिप्लाई है तो टोन कैसी होगी, फॉर्मल टोन होगी। आप इसमें अपनी पर्सनल फीलिंग्स एक्सप्रेस नहीं कर सकते। ओके, नेक्स्ट आते हैं features of an informal reply. अब जो इनफॉर्मल तरीके का आप अगर रिप्लाई करेंगे तो आप कैसे रिप्लाई करेंगे? सबसे पहले acknowledge the invitation in the first person. Doesn't matter, मैंने क्या बोला था कि अगर आप रिफ्यूज भी कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि अगर आप नहीं आ पाएंगे उनके फंक्शन में, तो एक्नॉलेज जरूर करना है आपको इनविटेशन को, यानी कि उनको थैंक्स जरूर बोलना है कि थैंक यू फॉर इनवाइटिंग। और ये आप बोलेंगे फर्स्ट पर्सन में, यानी कि I am not able to come because I was, uh, stuck somewhere या कुछ भी, तो आई जैसे वर्ड्स जो है आप इसमें यूज करेंगे।
Use the second person for the sender's invitation, sender of invitation, यानी कि जिसने आपको इनविटेशन भेजा है, जिसने आपको इनवाइट किया है, जो कि खुद होस्ट है, उसके लिए आप हमेशा सेकंड पर्सन यूज करेंगे, जैसे कि यू, योर्स, इस तरीके के words. Okay, mention acceptance and regret. चाहे Informal invitation का आपको रिप्लाई क्यों नहीं भेजना हो, रिप्लाई हमेशा बॉक्स में होगा और यहाँ पर आपको पहले से ही लिखना पड़ेगा टॉप में कि आपने उनका इनविटेशन एक्सेप्ट करा है कि आप उसके इनविटेशन को रिफ्यूज कर रहे हो। अगर एक्सेप्ट किया है तो ऐसे लिखना पड़ेगा एक्सेप्टेंस, और अगर रिफ्यूज कर रहे हो तो एक्सेप्टेंस की जगह लिखना पड़ेगा रिफ्यूजल। ओके, ये आपको मेंशन करना पड़ेगा। Specify the reason in case of refusal. अगर आप रिफ्यूज कर रहे हो तो अगेन आपको क्या मेंशन करना है, रीजन कि आप क्यों नहीं आ पा रहे हो। Use warm and simple language. थोड़ी सी वार्म यानी मिलनसार लैंग्वेज आप यूज करो, थोड़ी सी रिलैक्स्ड होती है। क्यों? क्योंकि ये एक Informal रिप्लाई है, तो वार्म और सिंपल लैंग्वेज आप यूज करिए अपनी Informal रिप्लाई के इनविटे उसमें फॉर्मेट में। Do not exceed the word limit which is usually 50। तो आपका रिप्लाई भी जो होता है वो 50 वर्ड्स में ही होता है और आपको अपनी वर्ड लिमिट एक्सीड नहीं करनी, इसी वर्ड लिमिट में अपना पूरा कंटेंट लिख के खत्म कर देना है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब एक सॉल्ड एग्जाम्पल है, अब ये क्वेश्चन है। अब जब मैं आपको ये क्वेश्चन कराऊँगी तब आपको बिल्कुल क्लियरली समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है इनविटेशन राइटिंग का और कैसे उसको अटेम्प्ट करना है। तो जो छोटे मोटे अगर डाउट्स भी अगर आपके माइंड में आ रहे हैं तो वो क्वेश्चन समझने के बाद पूरी तरीके से क्लियर हो जाएँगे। So let's read the question. On thirtieth November your school is going to hold its annual sports day. तो 30 नवंबर को आपका जो स्कूल है एनुअल स्पोर्ट्स डे का जो फंक्शन है अपने स्कूल में ऑर्गेनाइज कर रहा है। तो यहाँ पे हमें क्या दे दी है, डेट दे दी है। ओके, और क्योंकि ये बोल रहे हैं कि स्कूल एनुअल फंक्शन डे जो है ऑर्गेनाइज कर रहा है, तो जब स्कूल एनुअल फंक्शन ऑर्गेनाइज करता है और जब स्कूल वाले आपके पेरेंट्स के लिए आपको इनविटेशन कार्ड देते हैं तो वो फॉर्मल होता है कि Informal? ऑब्वियसली वो होता है Formal invitation. तो पहली लाइन में ही पढ़ के हमें समझ में आ गया कि ये जो है एक Formal invitation का क्वेश्चन है। ओके, इतना हमें समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं। You want mister Dhanraj Pillai, a noted hockey player, to give away the prizes to the sports persons of the school. आप चाहते हैं कि जो मिस्टर धनराज पिल्लई हैं ये नोटेड हॉकी प्लेयर हैं, यानी काफ़ी फेमस हॉकी प्लेयर हैं, ये आए और आपके जितने स्कूल में जितने भी फेमस स्पोर्ट्स पर्सन्स हैं उनको प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन ये करें। यानी कि ये क्योंकि फेमस हॉकी प्लेयर है तो यानी कि जो चीफ गेस्ट हैं कौन होने वाले हैं, मिस्टर धनराज पिल्लई, यानी जो गेस्ट ऑफ ऑनर है आपके स्कूल के वो ये हैं। तो हमें यहाँ पे जो गेस्ट आने वाले हैं, जो चीफ गेस्ट आने वाले हैं, उनका नाम भी हमें क्वेश्चन में मिल गया है। ओके, चीफ गेस्ट का नाम भी मिल गया। आगे बढ़ते हैं। राइट अ Formal invitation. अब क्वेश्चन में मेंशन्ड है कि आपको एक Formal invitation लिखना है। अगर नहीं मेंशन होता है तो मैंने आपको तरीका बता दिया कि कैसे आइडेंटिफाई करते हैं कि Formal invitation लिखना है कि Informal invitation लिखना है। यहाँ दिया हुआ है write a formal invitation in about 50 words, word limit भी आपको दे दी है। Requesting him to grace the occasion, तो आपको ये Formal invitation देना है किसको? मिस्टर धनराज पिल्लई को, जो कि एक फेमस हॉकी प्लेयर है, उनको देना है कि आप हमारे स्कूल के एनुअल स्पोर्ट्स फंक्शन में आइए एज अ चीफ गेस्ट और बच्चों का प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन करिए। तो ये इन्विटेशन मिस्टर धनराज पिल्लई को जाना है। यू आर करण या Karuna, sports secretary, Sunrise Global School Bhopal. तो आपको अपना नेम भी दे दिया गया है, यानी कि होस्ट का नाम ये दे दिया है, नेम ऑफ द होस्ट, ये भी आपको क्वेश्चन में दे दिया है। जो इनवाइट करता है उसे हम कहते हैं होस्ट। अगर आप बॉय हैं तो आप अपना नाम करण लिख लिए, अगर आप गर्ल हैं तो अपना नाम करुणा लिखिए। और आपका डेजिग्नेशन भी दे दिया गया है कि आप कौन हैं स्कूल के, स्पोर्ट्स सेक्रेटरी हैं। और स्कूल का नाम भी मेंशन्ड है, यानी स्कूल का एड्रेस भी मेंशन्ड है, सनराइज ग्लोबल स्कूल आगरा। तो मैक्सिमम इंफॉर्मेशन जो है आपके क्वेश्चन में ही गिवन है। ओके, सो अब देखते हैं कि हमको Formal invitation कैसे लिखना है मिस्टर धनराज पिल्लई को एज अ चीफ गेस्ट हमारे स्कूल में आने के लिए। सो लेट्स बिगिन। यहाँ पूरा आपका आएगा Formal invitation का पूरा फॉर्मेट। Formal invitation हमेशा कार्ड फॉर्म में होता है, इसलिए हमको उसको कंपलसरीली बॉक्स में लिखना पड़ता है। यस, अब शुरू करते हैं। सबसे पहले आता है सनराइज ग्लोबल स्कूल, यानी कि name of the host, host का नाम। तो अब करण करुणा हम इसलिए नहीं लिख रहे हैं यहाँ पे क्योंकि स्कूल का नाम आना चाहिए। यहाँ पे स्कूल ऑर्गेनाइज कर रहा है एनुअल फंक्शन, तो स्कूल का नाम आएगा। करण करुणा का नाम नीचे आएगा, एंड में आएगा यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे आपका आएगा स्कूल का नाम, यानी कि name of the host. Okay, school का नाम। जस्ट नेक्स्ट लाइन में आता है आपका कुछ इस तरीके की स्टेटमेंट्स या उस इस तरीके के फ्रेजेस जो अच्छा बनाए आपके इनविटेशन को। तो takes pleasure in inviting noted hockey player mister Dhanraj Pillai. तो ये आपने एक लाइन लिख दी भाई कि आप उनको इनवाइट कर रहे हो, और ये आ गया उनका नाम, यानी name of the guest. Okay, guest का नाम आ गया मिस्टर धनराज पिल्लई, एक नोटेड हॉकी प्लेयर है, यानी काफी फेमस हॉकी प्लेयर है। Okay, to grace the occasion of annual sports day. तो आप लिखेंगे कि वो आए ताकि हमारे स्कूल के जो एनुअल स्पोर्ट्स फंक्शन का जो इवेंट है उसको ग्रेस करें, यानी शोभा दें आकर। तो ये लाइन भी आपके क्वेश्चन में यहीं गिवन थी, टू ग्रेस द ओकेजन। तो यहीं से हमने कॉपी करके आंसर में भी लिख दी, to grace the occasion of annual sports day. तो यहाँ आपने पर्पस बता दिया कि किस पर्पस के लिए आप उनको इनवाइट कर रहे हो, तो बता दिया कि भाई पर्पस जो है वो एनुअल स्पोर्ट्स डे है स्कूल का। उसके बाद and to give away prizes to our budding sports persons, और एक और ये दो लाइन में आपने पर्पस दे दिया कि आपको इनवाइट किया जा रहा है हमारे स्कूल के एनुअल स्पोर्ट्स डे पे ताकि आप प्राइजेस दें हमारे बडिंग स्पोर्ट्स पर्सन को, यानी हमारे स्कूल के बढ़ते हुए स्पोर्ट्स पर्सन जो एथलीट्स हैं, जो बढ़ते हुए हमारे खेल कूद के जो बच्चे हैं वो अब बडिंग हो रहे हैं, यानी कि अब ग्रो हो रहे हैं और अब वो लोग और इम्प्रूव हो रहे हैं, यानी डेवलप हो रहे हैं अपनी स्पोर्ट्स में, फील्ड में, तो आप उनको प्राइज देने के लिए आए। तो आपने पर्पस बता दिया दो लाइन में मिस्टर धनराज पिल्लई को कि उनको क्यों इन्वाइट किया जा रहा है। फिर आप बताएंगे डेट, तो ऑन थर्टीएथ नवंबर 2021, तो इस डेट को आपको उनको बताना है कि इस तारीख पे आपको इनविटेशन है, इस तारीख पे फंक्शन है, और टाइम बता रहे हो आप फ्रॉम 8 A M to 12 P M, तो आपने ये टाइम, टाइम भी बता दिया, तो यहाँ डेट बता दी आपने और यहाँ आपने टाइम बता दिया। Okay, awaiting a favourable response from your end, यानी कि जो आर एस वी पी है तो उस, उसकी जगह आपने लिख दी awaiting a favourable response from your end, कि भाई आपकी तरफ से हम एक फेवरेबल रिस्पॉन्स जो है एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप ज़रूर आएंगे, कि आप रिस्पॉन्स ज़रूर देंगे और आप ज़रूर आएंगे फंक्शन को ग्रेस करने, यानी हमारे स्पोर्ट्स डे के फंक्शन को शोभा देने के लिए। उसके बाद एकदम राइट साइड कॉर्नर में आता है आपका नेम एंड डेजिग्नेशन, यानी कि कौन, कौन लिख रहा है, ये करुणा लिख रही है। आई वॉज अ गर्ल, जब मैंने ये लिखा तो मैंने लिखा करुणा, और करुणा कौन है स्कूल की, स्पोर्ट्स सेक्रेटरी, तो नीचे आपने स्पोर्ट्स सेक्रेटरी लिख दिया। दैट्स इट. ये आपका पूरा हो गया एक Formal invitation का क्वेश्चन कि इस तरीके से किसी को इनवाइट किया जाता है। ओके, आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। You have received an invitation to be the जज for the literary competition in Saint Anne School. अब आपको इनविटेशन मिल गया है, आपको इनविटेशन रिसीव हुआ है, आपके हाथ में इनविटेशन कार्ड आया है कि आप जज बन जाओ, लिटरेरी कंपटीशन होने वाला है सेंट एन स्कूल में। तो सेंट एन स्कूल में एक लिटरेरी कंपटीशन होने वाला है जिसका जज बनने के लिए आपके पास इनविटेशन आया है। Okay, send a reply, question में दिया हुआ है सेंड अ रिप्लाई, यानी कि अब आपको उस इनविटेशन का रिप्लाई यानी जवाब भेजना है कि आप आ पाओगे कि नहीं आ पाओगे, जो भी। तो क्वेश्चन में मेंशन्ड है कि आपको रिप्लाई देना है, तो send a reply in not more than 50 words, इतनी वर्ड लिमिट में 50 शब्दों में आपको वो रिप्लाई देना है।
कंफर्मिंग योर एक्सेप्टेंस। तो उन्होंने ये बता दिया क्वेश्चन में कि आप उनका ये जो इनविटेशन है कंफर्म कर रहे हो, यानी कि आप जाओगे, ये उनको बताओगे रिप्लाई में लिख के कि हाँ मैं कंफर्म करता हूँ कि मैं जज बनूँगा और मैं आऊँगा जो भी आपकी जिस भी दिन पे आपका कंपटीशन है। तो आपको रिप्लाई लिखना है उन स्कूल वालों को, सेंट एन स्कूल वालों को, ये कंफर्म करते हुए कि यस हम जज बन, मैं जज बन के आऊँगा और वहाँ पे ज़रूर आऊँगा। यू आर मोहन या मोहिनी, आप अगर बॉय हो तो अपना नाम मोहन लिखिए, अगर आप गर्ल हैं तो अपना नाम मोहिनी लिखेंगे आप। दैट्स इट। तो दिस इज अ क्वेश्चन, हमको समझ में आ गया कि अब रिप्लाई लिखना है। अब बच्चों ये चीज़ मैंने आपको पहले ही बता दी थी कि जब भी रिप्लाई का क्वेश्चन आए तो रिप्लाई हमेशा होता है बॉक्स में, और रिप्लाई का जो फॉर्मेट होता है वो होता है फॉर्मल लेटर का फॉर्मेट। ओके, तो उसी फॉर्मेट में हमें लिखना है कि आपने इस तरीके से बॉक्स बनाया। बॉक्स में सबसे पहले आप ऊपर लिखेंगे कि आप कंफर्म करने की रिग्रेट कर रहे हैं, तो क्वेश्चन में दिया गया था कि आप कंफर्म कर रहे हैं, तो हेडिंग में आप लिखेंगे कंफर्मिंग एक्सेप्टेंस, कि मैं कंफर्म करता हूं कि मैं आऊंगा। उसके बाद आप लिखेंगे फॉर्मल लेटर का फॉर्मेट में अपना पूरा रिप्लाई का फॉर्मेट। ठीक है, तो सबसे पहले आता है सेंडर्स एड्रेस, क्योंकि सेंडर का एड्रेस यानी कि आपका एड्रेस गिवन नहीं था क्वेश्चन में, तो आप अपना कुछ भी लिख दीजिए एड्रेस, 16 XYZ lane, ABC Nagar, Chennai. ठीक, फिर एक लाइन यहाँ पे छूटेगी, फिर आती है डेट 24 सितंबर 2021, इस तरीके से एक्सपैंडेड फॉर्म में लिखेंगे आप। फिर एक लाइन छूटेगी, फिर आता है रिसीवर्स एड्रेस। अब रिसीव किसने किया आपका रिप्लाई? मैंने, मेरे पास इनविटेशन आया तो मैंने ये इनविटेशन भेजा स्कूल वालों को, तो किसके हाथ में जाके पहुँचा, किसके हाथ में रिसीव हुआ मेरा ये इनविटेशन वाला लेटर? स्कूल वालों के हाथ में, मैंने स्कूल वालों को भेजा, तो यहाँ पे रिसीवर्स एड्रेस में स्कूल का एड्रेस आएगा, सेंट एन स्कूल, टीवीएस नगर, चेन्नई। ठीक, ये आपने लिख दिया। फिर आपकी एक लाइन छूटेगी, फिर आता है सब्जेक्ट। पूरा सब्जेक्ट को हमेशा अंडरलाइन करना पड़ता है या फिर हाईलाइट करना पड़ता है। तो सब्जेक्ट में आपने लिखा acceptance of invitation for judging the literary competition. आपने बता दिया कि मैंने आपका इनविटेशन एक्सेप्ट किया, जो आपके स्कूल में लिटरेरी कंपटीशन हो रहा है उसको जज करने के लिए मैंने एक्सेप्ट कर दिया है। तो ये आप सब्जेक्ट में लिखेंगे। ओके, इसके बाद बॉक्स बंद नहीं करना, इसी में कंटिन्यू करना है। मेरे पास स्पेस नहीं थी तो मैं आप लोगों के लिए स्लाइड चेंज कर देती हूँ। आपको बॉक्स बंद नहीं करना है, आपको कंटिन्यूएशन में ही लिखना है। उसके बाद आता है आपका एक लाइन छोड़ के सैल्यूटेशन। क्या आता है? सैल्यूटेशन।
तो जब सैल्यूटेशन आप लिखते हैं तो उसमें आप सिंपल लिखेंगे सर, कोई डियर नहीं, कोई मैडम नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ सर या फिर सिंपल मैडम लिख दो, डियर मिस्टर ये सब कुछ नहीं लिखना। फिर एक लाइन छूटेगी एंड स्टार्ट होगा आपका main body of the letter यानी कंटेंट, यानी कि अब आप बताएंगे कि आप एक्सेप्ट कर रहे हैं। I would like to express my gratitude to Saint Anne School for inviting me to be the judge for the literary competition. तो सबसे पहले मैं अपना ग्रेटिट्यूड, मैं थैंक्स एक्सप्रेस करता हूँ सेंट एन स्कूल को कि आपने मुझे इनवाइट किया अपने स्कूल में होने वाले लिटरेरी कंपटीशन के लिए, कि मैं उसमें आके जज करूँ। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, एक्नॉलेज करना है, यानी सामने वाले को थैंक यू बोलना है कि थैंक्स फॉर इनवाइटिंग मी। तो ये उसने लिख दिया। I confirm my acceptance for the same and will make sure that I'm present there at the scheduled date and time. तो वो बोलता है कि मैं कंफर्म करता हूँ एक्सेप्टेंस की मैं ज़रूर आऊँगा और जिस भी टाइम पे एंड जिस भी डेट पे जो आपका शेड्यूल किया हुआ है, यानी कि जो आपका फंक्शन, जो आपका कंपटीशन प्लान किया हुआ है, मैं उस पर ज़रूर प्रेजेंट रहूँगा, यानी कि ज़रूर आऊँगा। सिंपल, कुछ भी, ये एक फॉर्मल इन्विट-, फॉर्मल रिप्लाई का क्वेश्चन है। This is a formal reply का क्वेश्चन। तो आपको सिंपल टोन रखनी है एंड फॉर्मल टोन रखनी है अपनी, बिल्कुल ठीक। बता दिया, एक लाइन छोड़ी आपने कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज में, yours sincerely, because I am a girl, तो मैंने अपना नाम मोहिनी लिख दिया। अगर आप बॉय हैं तो आप अपना नाम मोहन लिखिए। तो your sincerely and your name, ये आपने दे दी अपनी कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज, ठीक। और अब खत, अब बंद होगा आपका बॉक्स, ओके। तो ये पूरा जो लेटर फॉर्मेट है ये पूरा एक बॉक्स में आना है। बिकॉज मैंने दो स्लाइड्स में इसको डिवाइड किया हुआ था तो मुझे बॉक्स बंद करना पड़ा, बट आप इसको पूरा एक बॉक्स में ही लिखेंगे, okay. So children, here we come to the end of this session. I hope आपको इनविटेशन लिखना बिल्कुल अच्छे से आ गया, आपको टाइप्स भी पता चल गए कि दो टाइप्स के होते हैं, फॉर्मल एंड इनफॉर्मल। आपको उन दोनों के फीचर्स और उन दोनों के सेपरेट फॉर्मेट्स भी आ गए हैं। उसके बाद इनका रिप्लाई कैसे करना और इनके रिप्लाई में क्या-क्या पॉइंट्स रखने हैं अपने माइंड में, ये भी आपको बहुत अच्छे से पता चल गया है। ओके, सो आई होप आप अगर प्रैक्टिस करेंगे तो आपके दिमाग में और अच्छे से बैठेगा और आपको क्लियर हो जाएगा इन्विटेशन राइटिंग का क्वेश्चन। एंड बच्चों आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पे देख सकते हैं, वहाँ नहीं मिल रहे हैं तो गूगल पे जाइए, वेबसाइट का नाम डालिए magnet brains डॉट कॉम। अगर वेबसाइट का नाम डालेंगे तो इस तरीके का पेज आपके सामने आएगा जहाँ सारी टीचर्स की क्लासेस वाइज मेंशन्ड है। मान लीजिए आपको अगर इंग्लिश के वीडियोस देखने हैं तो ये रहा ऑप्शन इंग्लिश का, आप इस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने list of all the videos आ जाएंगी जो हमने रिकॉर्ड करके रखी हैं। आपको किसी भी राइटिंग स्किल या किसी भी बुक का वीडियो देखना है उस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि यूट्यूब पे इजीली वीडियोस नहीं मिल रहे तो वेबसाइट से इजीली कैसे एक्सेसिबल होंगे। And don't forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक के लिए bye bye and take care.